Hello dear students, welcome back our YouTube channel study circle 24। Dear students, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं केमिस्ट्री क्लास ट्वेल्थ का मॉडल पेपर। और ये जो आज का पेपर, ये जो मॉडल है, ये सेट ए है, ठीक है। ये पहला हम सेट लेकर आए हैं, इसके बाद हम सेट बी और सी डी भी अवेलेबल करा देंगे। इससे पहले भी हमने फिजिक्स और आपका मैथ्स का, हिंदी, इंग्लिश और बायोलॉजी का अपडेट कर रखा है वीडियो। अगर अभी तक आपने नहीं देखा है तो वीडियो को प्लेलिस्ट पर जाकर देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। डियर स्टूडेंट्स, इससे पहले यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन का बटन जरूर प्रेस कीजिएगा, जिससे कि आपको लेटेस्ट वीडियो की अपडेट मिलती रहे। हम आप लोगों के लिए आपके एग्ज़ाम 2023 के लिए हम आप लोगों के लिए सारी चीज़ें अवेलेबल कराने की कोशिश कर रहे हैं। और आप इन सभी मॉडल पेपर से आप अगर पढ़ते हैं तो आपके डेफिनेटली बहुत अच्छे मार्क्स आ सकते हैं, बशर्ते आपने एक बार सारी चीज़ें पढ़ लिया हो तो। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखते हैं आपका वन मार्क्स वाले क्वेश्चंस। तो चलिए देख लीजिए, यहाँ पास पहला प्रश्न है कि एरोसॉल से क्या समझते हैं। तो जिसमें परिक्षेपण माध्यम गैस तथा परिक्षिप्त प्रावस्था द्रव होती है वो एरोसॉल कहलाती है, ठीक है। इसी प्रकार से दूसरा जो प्रश्न है ये भी प्रश्न बैंक में दिया हुआ है। डियर स्टूडेंट्स, इस बार हम आपको बता दें कि प्रश्न बैंक छत्तीसगढ़ के द्वारा जारी किया गया है। तो उसमें जो प्रश्न है हर एक चैप्टर वाइज इंपॉर्टेंट प्रश्न है, तो उन प्रश्नों को भी इसमें लिया गया है। तो डेफिनेटली वो प्रश्न काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं आप लोग के एग्जाम के लिए। सेकेंड क्वेश्चन से देख लीजिए, स्वार्ट्स अभिक्रिया का समीकरण आपको लिखना है, ठीक है। तो ये आपके पास केमिकल रिएक्शन है, इसे आप कंप्लीट करेंगे। नेक्स्ट है लुकास अभिकर्मक क्या है, ठीक है। तो लुकास अभिकर्मक अगर आप देखेंगे तो यहाँ से मिलेगा कि निर्जल जिंक क्लोराइड प्लस सांद्र एच सी एल कंसंट्रेट जो हाइड्रोजन क्लोराइड है का मिश्रण, यही लुकास अभिकर्मक कहलाता है। प्रश्न है कि निम्न यौगिकों की संरचना सूत्र बताना है। फोर क्लोरोपेंटेन टू ओन दिया हुआ है, ठीक है। तो इसको स्ट्रक्चर इस टाइप से आप लिखेंगे। अगला प्रश्न देखेंगे आप, प्रश्न है मोनोसैकेराइड क्या है, एक एग्जाम्पल आपको देना है यहाँ पास। तो इसके लिए आपके पास जो इसका आंसर हो जाएगा, तो इसका आंसर कि वे कार्बोहाइड्रेट जो अधिक सरल अणुओं में जल अपघटित नहीं होता है मोनोसैकेराइड कहलाते हैं। जैसे ग्लूकोज है जिसका formula C six H twelve O six होता है, ठीक है, ग्लूकोज का फॉर्मूला।
फिर फ्रक्टोज है, राइबोज है और आदि, ठीक। अब अगला प्रश्न देखिए, एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन है आपके पास कि 8 ग्राम सोडियम हाइड्रोक्साइड 250 मिली जल में घुला हुआ है तो विलयन की मोलरता ज्ञात करना है, ठीक है। मिलीलीटर 250 मिलीलीटर में घुला हुआ है तो उसकी मोलरता ज्ञात करनी है। तो हमारे पास यहाँ दिया हुआ है सोडियम हाइड्रोक्साइड का जो द्रव्यमान दिया हुआ है वो 8 ग्राम दिया हुआ है और उसका आणविक द्रव्यमान कितना दिया हुआ 40, ठीक है। तो हम इसको लेकर चलते हैं कि इसका अगर आपके पास कि 8 ग्राम आपके पास सोडियम हाइड्रोक्साइड है तो यहाँ पास अगर हम देखेंगे तो क्या मिलेगा आपको, तो यहाँ पास अगर हम देखेंगे कि तो इसका आणविक द्रव्यमान कितना हो जाएगा, 40 होगा। अब इसके बाद इसको हम आगे सॉल्व भी करेंगे। तो सॉल्व करने के लिए सबसे पहले इसका फॉर्मूला यूज़ कर लेते हैं, ठीक है। तो फॉर्मूला क्या होता है भाई, फॉर्मूला है इसका मोलरता m इक्वल टू विलेय का द्रव्यमान इंटू थाउजेंड विलेय का अणुभार गुणे विलयन का लीटर में आयतन, ठीक है। तो विलेय का द्रव्यमान दिया हुआ है ये 8 ग्राम है और ये इंटू करेंगे आप थाउजेंड से, विलेय का अणुभार हमने फाइंड कर रखा है 40 और यहाँ पास विलयन का लीटर में आता है ना 250, ठीक है। तो देख सकते हैं आप ये जीरो से एक ये जीरो से ये जीरो कैंसिल हो जाएगा, कितना बचा ऊपर में 100, तो 25 से डिवाइड कर दीजिए, 25 वन जा 25, 25 फोर जा 100, ठीक है। अब क्या बचा आपके पास, eight into four upon forty, तो 4 से भी डिवाइड होगा, 4 वन जा 4। तो देख सकते हैं यहाँ से जब डिवाइड होगा तो फिर क्या मिलेगा आपको, यहाँ से अगर देखेंगे तो अब यहाँ पास आपको एट इंटू यहाँ पास फोर वन जा फोर तो वन आ गया और नीचे में आपके पास टेन, तो इसको डिवाइड करेंगे आप टेन से, फर्स्ट टाइम जीरो टाइम जाएगा, फिर एट के बाद एट्टी हो जाएगा, तो पॉइंट के बाद टेन एट जा एट्टी, तो जीरो पॉइंट एट इसका आंसर आ गया, राइट। अब नेक्स्ट आगे है, अभिक्रिया दिया हुआ है A plus B equal to C, शून्य कोटि की हो तो दर समीकरण आपको लिखना है, उसको आप यहाँ से लिख सकते हैं। अमोनिया का क्वथनांक फास्जीन से अधिक होता है क्यों, उसका रीज़न बताना है आपको। फिर अगला प्रश्न है देखिए, नाइट्रोजन नाइट्रोबेंजीन से एनिलीन कैसे हम फाइंड करेंगे, प्राप्त करेंगे, उसके लिए आपको एक इक्वेशन देना है, केमिकल इक्वेशन। अगला प्रश्न है कि प्राथमिक एमिनो का क्वथनांक तृतीयक एमिनो से अधिक होता है क्यों, ये भी प्रश्न बैंक 2023 में ये इंक्लूड किया गया है।
तो यहाँ से आप सारे के सारे प्रश्न देख सकते हैं। इसका पीडीएफ भी आपको मिल जाएगा Study Circle 24 के Telligram Channel पर। आपको इसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहाँ से आप ज्वाइन करके इसका पीडीएफ भी प्राप्त कर सकते हैं। इससे पहले भी हमने जो वीडियो के पीडीएफ वहाँ सेंड कर दिया है, तो आप बाकी पीडीएफ भी वहाँ से आपको मिल जाएगा। तो इस प्रकार से आप देखेंगे कि ये जो मॉडल पेपर है, आपको अब जितने समय बचे हुए हैं आपके पास, प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर सॉल्व करना है आपको, और मॉडल एक्सपेक्टेड जो क्वेश्चन पेपर है, सैम्पल पेपर है, उसे आपको सॉल्व करना है, क्योंकि इसमें सारे वही क्वेश्चंस होते हैं जो आपके एग्ज़ाम में आने वाले रहते हैं, यानी एग्ज़ाम के पैटर्न पर सारे क्वेश्चंस आपको मिल जाएंगे यहाँ। फिर देख लीजिए अगला प्रश्न है आपके पास, अधिशोषण और अवशोषण में अंतर दिया हुआ है, इसे आप याद कर लेंगे। लोहे के निष्कर्षण में प्रगलन की विधि बताना है आपको, वात्य भट्टी का नामांकित चित्र बनाकर आप पूरा डिटेल करेंगे इसको। अगला है सल्फर के पांच ऑक्सी अम्ल, फिर हैबर विधि है, अमोनिया के हैबर विधि बनाने की जो विधि है उसे आप पूरा डिटेल लिखेंगे विथ डायग्राम। फिर उपसहसंयोजी यौगिकों में निम्न को समझाना है, समवायता दिया हुआ है उसे समझाना है, और हाइड्रेट समवायता। तो इस प्रकार से इन सभी प्रश्नों को आप अच्छे से करिए, और जो भी आपको डाउट होता है तो वीडियो के कमेंट सेक्शन में आप कमेंट करके आप हमसे पूछ सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ एल्किल हाइलाइड के बारे में दिया हुआ उसे आपको लिखना होगा। और फिर प्राथमिक, द्वितीयक तथा तृतीयक अल्कोहल में विभेद लुकास अभिकर्मक द्वारा कैसे करेंगे ये भी आपको समझाना है। अगला प्रश्न है न्यूक्लिक अम्ल क्या होते हैं, इसके दो महत्वपूर्ण कार्य लिखना है आपको। फिर निम्नलिखित बहुलक को बनाने वाले एकलकों का नाम बताना है आपको। तो यहाँ से सारे प्रश्न आपको मिल रहे हैं, आप अच्छे से देख लीजिए उसको। ज्वरनाशी क्या है, दो उदाहरण बताना है, ठीक है। फिर फ्रेनल त्रुटि और शॉटकी त्रुटि को आपको इसको समझाना है विथ डायग्राम। अर्धचालक क्या होते हैं इसे आपको बताना है, एन टाइप और पी टाइप के अर्धचालकों को समझाना है। तो देख सकते हैं ये गैल्वेनिक सेल, यहाँ पर विद्युत रासायनिक सेल किसे कहते हैं, विथ डायग्राम आपको शो करना है। फिर संक्षारण क्या है उसे आपको बताना है। तो ये सारे के सारे प्रश्न हैं आपके पास। तो आप अगर इन प्रश्नों को अच्छे से करते हैं तो डेफिनेटली सिक्सटी प्लस आपके मार्क्स आ सकते हैं, यानी जो सेवेंटी नंबर का जो थ्योरी है उसमें आपके बहुत अच्छे मार्क्स आने के चांसेस बनते हैं फिर। ओके, तो ये देख लीजिए सारे इम्पोर्टेंट प्रश्न हैं। प्रीवियस ईयर में भी कुछ प्रश्न आपको यहाँ से मिल जाएगा। ओके वीडियो, ओके स्टूडेंट्स, तो आज के वीडियो में इतना ही। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। ओके, तो थैंक यू।